जैसे ही मैं आप अलकोल के पास लेके जाता हूं देखोंगे अब है इंजन स्टाउप हो चुका है आपको जाना है और इंट तो करना है कडने एंट करने के बाद आपको एची क्लिक करना आप तो आपकर करेंगे तो उपर काट आएगा उस कार्ट में क्लिक करने बाद चेक आट पर क्लिक करने के बाद अपनी डिटेल में अड़ेज भर रही है और पेमेंट कर दीजिए अब अब इसको इसको सब्सक्राइब करना चाहते तो इसको सलेक्ट कर लो डिफिनिट्ली आपका प्राइस जो है अब चाहिए तो यह इंजन लॉक सिस्टम में बेसिकल एक्सिटेंट्स को रोग लिए बनाया जितने भी जो ड्रिंक करके गाड़े चलाते हैं तो वह उनके लिए बनाया गया है कि जैसे गाड़ी स्टार्ट करेंगे गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगी और अगर उनके ड्रि आपको डिटेल भी देपाऊ में ठीक है और भी प्रुजेक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो पूरा देखो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ कर देते हैं बनाना हम फटाफट से यह इसके पार्ट से और नीचे डिस्क्रिशन में इसका लिंक बिल जाएगा वहां से बाइक कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हमें क्या क्या चाहिए देख लेते हैं बियो मोटर्स चाहिए ठीक है और जब भी आप इसको यूज करें त इसमें एक नॉर्मल टेप अगरा लगा दें ताकि टूटे नहीं ठीक हमाई तब से पूरा अच्छे से प्रक करके आएगा को ठीक है पूरा हैंड में लोके अंदर यह हमारा कंट्रोल बोर्ट ठीक है इसमें बहुत ज़्यादा बने पावर देना आसान है आपको पावर य लिंक बिल जाएगा ठीक है MQ3 अलकोल सेंसर का है ठीक है अब इसको यूज करिए ठीक है विदाउट प्रोग्रामिंग है नेक्स्ट क्लास के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा जिसके अंदर आप इस प्रोग्रामिंग से बना सकते हैं तो चलो फटावर से स्टार्ट कर ले स्टुडेंट देख रहे हैं तो वह बेसिकली यूज कर सकते हैं यह अलकोल सेंसर है इसमें हमने जीरो पिन छोड़ी है आपको याद रखना है इसके अंदर हम जीरो पिन का यूज नहीं कर रहे हैं ठीक है एनलोग आउटपूट है इसका यूज नहीं करना डिजिटल आउ इसके इंदर यहां पर नेगेटिव को खनेक करूँआ पांच वोल्ट देना होगा तो में इसको यूज करेंगे या दखना तो एक साइड यूज कर रहें तो एक साइड का पूरा वाट यूज करना है अगर आप इधर वाला यूज कर रहे हैं इंपूट आउटपूट तो तो आपको इधर वाला पार्ट यूज़ करना ताभी हम यह वाला यूज़ करेंगे तो सबसे पहले देखो यहां पर वी सी सी इसको पांच वोल्ड चाहिए अच्छी बात इसमें पांच वोल्ड का है क्योंकि रेगुलेटर लगा हुआ है तो मैं यहां पर पांच वोल्ड मे तो पॉज़िव यहां नेगतिव यहां ठीक है आपको यह स्पेशली ध्यान रखना है कि हमें पॉज़िव नेगेटिव यह जोडना है गलत नहीं जोडना है अब यह जो है हमरा आउटपूट है इसके बाद यह जो जाने वाला यह आपको देखना जरूरी अच्छे से ठी करना sensor का cross check कर लो आप लोग ठीक है यहां पर connect किया ठीक है बस इतना सा connection हो अब हमें एक motor लेनी है इस motor के wire कैसे भी करके ठीक है आपको बस इस वाले motor part में connect कर देना है यह nut को खोलना है यह nut पूरा बहार नहीं आता हलका-लका open होता है ठीक है इस चीज़ का ध्यान इंजन का काम करेगा फिलाल इंजन हम इसमें शो करेंगे ठीक है मैं इसको टाइट कर रहा हूं ठीक है बिलकुल इजी है विदिन 10 है जो की आपसे गरबड हो सकते हैं इसलिए यहां पर बिलकुल हाथ बांद के बैठ जाओ और देखो यह बज़र है इस पर पॉजटिव लिखा है यह बड़ा लाइग है ठीक है या दखना यह चोटा लाइग है तो मैं इसे connect कर रहा हूं light blue वाले को मैं पॉजटिव मान र दालना है कहीं भी connect कर दो यह पांच मुल्ट में connect कर दो बहुत यह जो है नेगेटिव वायर यह हम connect करने वाले आउटपूट में मैं आपको कहाते है ध्यान से ठीक है यह जो इंपूट आपने इधर यूज़ किया उसी का आउटपूट आपको यूज़ करना तो यह वाला आप पूरा का पूरा रैडी है इसको टेस्टिंग करने के लिए यहाँ पर इसको सेट कर लेते हैं ठीक है आप इसमें वील लगा दीजिए यह इंजिन की तरह काम करेगा बहुत अच्छा है इसमें देखां इसका वरकिंग जो आपको समझ में आएगा क्यों क्योंकि इसको इसको मैं पेस्ट करके पिलाल टेस्टिंग कर लेता है नॉर्मली ताकि मैं को टेस्ट करेता हूं फिर मैं इसको एक गत्य पर चिपका दूँगा जिससे यह प्रेजेंट्रेटिव बन जाएगा इसके रिलेटिड डीटा और बाइलिंक्स वगरा मैं नीचे दे दूँगा अब पढ़ सकते हैं मेरी वेबसाइट पेस से रिलेटिड डेटा आपको पढ़ने को मिल जाएगा ठीक है चलो यहां पर हम बैटरी कैप कनेक्टर आप चार्जर वगरा लगा सकते हो अगर कॉंपटिशन में तो वैसे बैटरी कैप कनेक्टर यूश करना मैं ज्यादा तर दो बैटरी कैप यूश करता हूं तो यह रेड़ वायर चोटे वाले में जोड़ना है ठीक है ध्यान रखना शॉट ना हो ठीक है यह नेगेटिव में जुड़ेगा कनेक्शन देख लो पास से ठीक है तो यह पर एक से भी चला सकतो ऐसा नहीं है ठीक है मैं दो क्यूश करत आपको ठीक है बहुत इजी विमार 100% अपका यह सेलेक्ट हो जाएगा प्रोजेक्ट देख रहे हैं सबसे पहले एक बैटरी पे चल जाएगा ठीक है यह छोड़ दो कोई दिक्कत नहीं है जैसे में इसको पावर दूँगा अब धियान से दिखना मैं आन करूँगा तो इं मात्रा रहती है तो आप भी इस तरह का इडियोई करता है या फिर रियल का अलकॉल भी कहीं से आपको बलता है थोड़ा सा यूज कर सकते हो तो मैं यहां पर स्प्रे करता हूं ठीक है अब देखना क्यों क्योंकि अब अलकॉल इसके आसपास नहीं है तो यह इसका वर्किंग रहा ठीक है अब रही बात यह चीज और बता हूं जैसे मैं इसको अंदर लगे रहा हूं ठीक है ऐसार इस प्री डारेक्ट नहीं मान धकन पर मानना या नीचे सर्फिस पगरा पर कर लेना आपको द्यान अकना चीज़ का ठीक है और आपको लगेगी सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो आप इसको सेट कर सकते एक इस कंडिशन में अब देखो मैक्जिमम कैसे सेट करते हैं यह मैं गुमा रहा हूं यह मैक्जिमम है अब नेरी वास मनों अब उस पॉइंट तक देखो यह सिस्टम को जैसे गुमाऊ हुआ यह ओन हो जाएगा इसको छोड़ दुमाई सेट हो जाएगा फिर देखना यह इंपॉर्टन चीज़ है अब बहुत ज़्यादा सैंसिट होगे जल्दी सैंस करेगा तेक है देखना हुआ है निकाले है बंद हुआ है थोड़ा सा समय लेगा है क्योंकि इसमें अलकॉल पूरा डिटेक्टेड़ है तर्च रहता है ठीक है इदक इंजन स्टाट हो गया ठीक है दुबारा लेकि जा रहे है ठीक है दुबारा यह काम करता है दियो अब बाब चड़क लेना तो यह एक्सिन्स को रोकने के लिए बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है ठीक है आप लोग इसको तयार करो थोड़ी दिर में बंद जाएगा दुबारा इंदन चलो गया तो यह प्रोजेक्ट है बहुत इजी वे में मैं आपको बनाना सिखा इसको मैं पेश्ट करके बता देता ही बार आपको ठीक है नीचे डिस्क्रिशन लिंक देख लो आप ठीक है इसके बाद मैं प्रोग्रामिंग से भी बनाना सिखा हूंगा कर नेक्स्ट वाली क्लास के अंदर तो यह बेस्ट प्रोजेक्ट आप सभी के लिए सो गाइस फाइनली मैंने अपनी वेबसाइट को लांच कर दिया है ऐसा रोबोट इस डाट इन जहांप आपको मिलेंगे सब बेस से बेस यूनिक प्रोजेक्स और फास्ट डिलिवरी के साथ विदिन 3-4 डेस के अंदर आपके पास यह प्रोजेक्स पहुंच जाएंगे और और शेपिंग Dabei Free कर दी है मैंने इसके अंदर सो आपको कुछनी करना है आपको जाना और आपके प्रोजेक्स को सलेक करना है और remembers करने के बाद एच्टू करनेंगे आपको एट-ब्स करना है एक तो अबफर पर इंदर क्लीक करें मैं यहां पर एक वीक हो जाए दूसी वीक हो जाए फिर दो एक सथ यूज़ कर दो शिंगल नहीं बैटरी बैटरी बच जाती तुमें दो बैटरी लगा दिया पिला इंजन चालू है पर आप जैसे मैं आप एलकॉल के पास लेके जाता हूं देखू है ओ अभगा थैकर लेकिन फास वा रहे है एक खास बात वह रहे हैं गाडी के इंदर जैसे बेट और आप इंजन चालू करोगे और आलकोल प्याओ तब नहीं यह देखो गाड़ी के अंदर एंटर हो है यह स्विच है हमारे गाड़ी का वो तो चाबी बोल सकते हैं ऐसे आपको डेमोस्टेट करना है मैंने आन किया यह थोड़ी दिर में बंद हो जाए गाड़ी करें हैं क्यों यह बड़ी मशिन को ऑपरेट करते हैं तो वह वरकर तो यह इसका वर्किंग रहा, दुबारा देख लो भी बंद हो जाएगा है, क्योंकि इस मिया पे अलकोल बगरा जो है, डिटेक्ट कर लेता है, ठीक है, और ऐसे इसको अटा दिया, दुबारा आप चालू करोगे, तो यह आराम से चालू हो जाएगा, मैं इसको साउंड कम कर इसे बनाज़ता है, खुद भी बनाज़त में, केट भी दे दूँगा, बना बनाया भी प्रोवाइड करूगा, जो अच्छा आपके वो अटर कर सकते हैं, ठीक है, तो चलो, इसके नीचे मैं आपको और भी लिंक दे दी है, टॉप 5-10 मैंने लिंक्स दे दी हैं, इंस्पा